तो अभी आपने ट्राफिक कंट्रोल डिवाइसेज में कुछ पॉइंट्स पड़े पहले तो आपने सिगनल्स के बारे में पड़ा, साइन्स के बारे में पड़ा, अब है रोटरी जो की ट्राफिक को कंट्रोल करने के लिए यूस की जाती है, तो IRC ने कुछ सजेस्ट किया ह कि जो मैक्सिमम अगर वॉल्यूम ट्राफिक का होता है, एप्रॉक्स 3000 वेहिकल पर आर, तो इसको इतने मैक्सिमम वॉल्यूम को भी जो रोटरी है, वो इसली हैंडल कर सकती है, और मिनिमम वॉल्यूम अगर 5000 वेहिकल पर आर है, तो आप रोटरी को डिजाइन कर सकते हैं, म लेक्स ऑफ इंटरसेक्शन, जो इंटरसेक्शन के जितने लेक्स हैं, उनसे सारे लेक्स से जो एंटर हो रहा है, टोटल वॉल्यूम, वो मिनिमम तो 500 वेहिकल पर आर होना चाहिए, और मैक्सिमम 3,000 वेहिकल पर आर, देख लिजें, नेक्स पॉइंट, इन वी ओफ मिक्स ट् कंडिशन के व्यू से अगर आप देखें, तो IRC ने रिकमेंड किया है कि ट्राफिक रोटरी जो है, में भी प्रोवाइड़, जब इंटरसेक्शन ट्राफिक जो है, वो अबाउट 50% है, ठीक है, आपस में इंटरसेक्ट कर रहे हैं, और more of the total traffic on all intersecting roads, जितनी भी roads हैं, उसम में मूव कर रहा है, ट्राफिक लेकिन right direction में मूव कर रहा है, तो वो अगर at least total traffic का 30% हो, तो आप रोटरी को जो है, वो प्रिफर कर सकते हैं, clear है, तो रोटरी के बारे में देख लीजिए, रोटरी basically कुछ इस टाइप की होती है, जैसे यह लेक्स प्रोवाइड कर देते है ठीक है, और यहाँ पर एक central island बना देते हैं, यह कहलाता है central island और यहाँ से यह radius जो होती है, कहलाती है radius of central island, clear है, यहाँ पर हर लेक्स पर जो है, यह splitter island प्रोवाइड कर देते हैं, कुछ इस टाइप का island आपने देखा होगा बना हुआ, clear है, तो यह splitter islands जो है, हर लेक्स पर प्रोवाइड कर देते हैं, जिससे जो भी traffic है, वो अपनी ही direction में easily move कर सके, ऐसा नो हो कि उसी road पर आपस में जितने भी traffic volume है, जो भी traffic है, वो आपस में यह सेम road पे ही टकरा जाए, clear है, तो splitter यह कहलाता है splitter island, और अगर आप बात करें, कि एक splitter island के adjacent splitter island के वीच की जो length होती है, clear है, तो वो कहलाती है आपकी weaving length, यह आपकी कहलाती है weaving length, यह आप यह कह सकते हैं, कि distance between two adjacent splitter island के बीच की distance यह आप कह सकते हैं weaving length, और जो central island से, जो width यहाँ पे, overall जो width होती है, suppose यह W है, जहां से आप curve देख रहे हैं, यहाँ जो length के बीच ती की central island से जो distance होती है, वो आपकी कहलाती है W, यह इसको आप यह कह सकते हैं, कि यह हो गई width of rotary भी इसको बोलते हैं, यह आप कह सकते हैं weaving section, यानि कि width of weaving section, clear है, अब यहाँ पे देख लीजए, कि यह जो है, यह overall यहाँ से यहाँ तक आप देख रहे हैं carriageway होगा, यानि road है जिसको carriageway कह रहे हैं, तो यहाँ से यहाँ तक की जो distance है simply, इसको कहते हैं approach width, जो approach width है, वो क्या होगी, carriageway की half होगी, यहाँ पे overall कोई भी vehicle आया, वो यहाँ से entry करेगा, तो overall यहाँ पे जो width होती है, इसको even से denote करते हैं, जहाँ even क्या है आपकी entry width, clear है, और जहाँ exit करेगा, यहाँ से exit हो रहा है, तो यह overall यह जो width हो गई, इसको e2 से denote कर देते हैं, तो e2 आपकी क्या हो गई, exit width, clear है, तो इसकी जो radius होती है, यहाँ की अगर बात करें, तो यह आपकी इस curve की radius हो गई, यह r entry हो गई, यहाँ पे अगर आप बात करें, तो यह जो radius हो गई आपकी, यह हो गई r exit, यहाँ exit radius, clear है, तो जनरली जो exit radius होती है, वो हमेशा entry radius से ज़्यादा रखते हैं, यह हो गई आपकी radius of central island, ठीक है, तो यह जनरली जो है, rotary होती है, नहीं हर lex से जितना भी traffic total enter कर रहा है, तो maximum अगर volume 5000 vehicle per hour है, और अगर minimum 500 vehicle per hour है, तो आप क्या prefer कर सकते हैं, रोटरी को prefer कर सकते हैं, objectives में यह values जो हैं, पूछ लेते हैं, आपको ध्यान होनी चाहिए, clear है, अब बात करते हैं, कुछ shape of rotary की, तो जनरली अगर आप बात करें, shape की, shape of rotary, तो जनरली जो है, different shape में provide करते हैं, rotary को, जैसे की, आप circular rotary भी provide कर सकते हैं, circular rotary आप तब provide करते हैं, जब हर leg से traffic जो है, लगबग equal आ रहा हो, clear है, यानि सारी leg पे equal traffic important हो, generally कहीं कहीं पर आपने देखा होगा, elliptical जो है, rotary भी provide कर देते हैं, कहीं कहीं पर जो है, कुछ इस type की provide करते हैं, rotary, rotary, ये rotary बना देते हैं, इसको कहते हैं, turbine shape, clear है, तो ये rotary बन जाती है, कभी जो है, कभी कभी rotary कुछ इस type की provide करते हैं, ठीक है, ये rotary जो आपकी कहलाती है, tangential rotary, tangential rotary जो है, आप जनरेल तब provide करते हैं, जब किसी leg पे important नहीं है, ज़्यादा traffic नहीं हो, किसी leg पे ज़्यादा traffic है, तो इस type की आप tangential rotary जो है, वो provide कर देते हैं, आगे देख लीजे, कि when two roads are equally important, जब दोनों ही roads equally important है, यानि सारी roads जो है, वो equally important है, तो circular shape rotary प्रिफर करते हैं, when one road is more important in comparison to other, यानि एक road पे traffic ज़्यादा है, दूसरे के comparatively तो आप tangential shape of rotary को prefer करते हैं, कुछ terms आते हैं, design speeds के rotary के, तो generally जब कोई भी vehicle rotary में आता है, तो वो अपनी speed को थोड़ा सा reduce कर लेता है, clear है, rotary time पे थोड़ा reduce कर लेता है, यह आप suppose कर सकते हैं कि वो सारे vehicles जो है, same velocity पे move करते हैं rotary में, clear है, तो generally जो design speed है, IRC ने prefer करी है, for rural roads के लिए, तो जो rural roads के लिए, जो design speed IRC ने prefer करी है, वो है around 40 km per hour, यह values आपको याद होनी चाहिए, objective purpose के लिए, clear है, वही अगर for urban roads की आप बात करें, तो urban roads पे लिए, जो IRC ने prefer करी है, जो design speed है rotary पे, वो 30 km पर hour रहनी चाहिए, rural areas में ज़्यादा traffic नहीं रहता, थोड़ी speed आप बढ़ा सकते हैं, area जैसे city वेकर हो गए, तो वहाँ पे आप speed को थोड़ा सा कम रखना पड़ेगा, क्योंकि traffic ज्यादा रहता है, clear है, अब बात आती है entry, exit and island radius, तो generally जो radius होती है entry पर, वो depend करती है, कुछ factors पर, जैसे की design speed, super elevation, design speed पर, super elevation पर, और coefficient of lateral friction पर, तो जो entry है, rotary की, वो straight नहीं रहती, कुछ curvature, जब यहाँ से आप एक leg से, आप दूसरी leg में move कर रहे हैं, तो थोड़ा curvature रहेगी entry, तो small curvature introduce हो जाता है, which force the driver to reduce the speed, जो की driver को, speed को कम करने के लिए थोड़ा force करता है, जब कोई भी driver अपका curve में चल रहा है, तो वो क्या करेगा, speed को थोड़ा सा reduce कर लेगा, तो exit radius हमेशा, थोड़ी entry radius से ज़्यादा रखनी चाहिए, और जो radius होती है, rotary island की, so that उसकी rotary island की भी radius से भी exit radius ज़्यादा रहती है, जिससे vehicle discharge हो रहा है from rotary से at higher rate, यानि कि entry तो slowly करी, but exit radius होड़ी ज़्यादा कर लेते हैं, जिससे speed में जो है vehicle discharge हो है, यानि speed में जो है vehicle निकल जाए, clear है, तो जो entry radius provide करते हैं, वो generally, our entry जो है, वो around 20 to 25 meter रहती है, ये ideal value है, clear है, इतनी radius करी provide करते हैं, वही अगर आप exit radius की बात करें, तो जो exit radius है, वो 1.522 times रहती है, radius of entry के, clear है, आर entry के 222.5 times थोड़ी slightly ज़्यादा रहती है, ये values आपको ध्यान रखनी होगी, कि कितनी ज़्यादा रहती है, और radius जो central island की है, clear है, यहाँ CI क्या है, central island, जो generally rotary के बीच में provide करते हैं, radius जो central island की है, वो 4 by 3 times होती है, radius of entry के, clear है, तो जो entry radius है, वो किस पर depend कर रही है, speed पर, design speed, super elevation और lateral friction पर, तो जो आप formula पढ़ते हैं, super elevation का क्या होता, ease f plus f equal to v square upon 127 r, ठीक है, तो यहाँ पर क्या करते हैं, overall super elevation जो है, generally आप 0 रख देते हैं, clear है, super elevation को 0 provide कर देते हैं, तो r entry जितने भी होगी, value आईगी, वो 1.5 से 2 times होगी r exit की value, और 4 by 3 of r entry जो होगी, वो होगी आपकी radius of central island, अब आताती है width of rotary या width of weaving section, जिसको आप w से denote करते थे, जैसे ये rotary है आपकी, clear है, इस type की rotary है, तो generally ये क्या है, w, जो भी radius of central island से overall legs तक की जो distance होती है, width of rotary क्यालाती है, तो ये जो है, आपकी depend करती है, entry width, जैसे यहाँ पर central island प्रोवाइड किया, तो ये e1 हो गई, entry width हो गई, और यहाँ पर central island प्रोवाइड किया, splitter island, तो ये हो गई आपकी e2 यानि की exit width, clear है, तो इन पर depend करती है, तो generally जो width of rotary की value होती है, होती है, even plus e2 by 2 plus 3.5, तो ये होती है, आपकी width of rotary की value, clear है, तो generally जब आप इसको calculate करते हैं, जो even की value है, वो approximately e2 के equal ही रहती है, आप जैसे यहाँ की बात करें, तो यहाँ पर entry होगी, यानि ये even हो गई, तो दूसरे के लिए यहाँ पर ये value क्या हो गई, e2, clear है, तो even e2 की value generally same ही होती है, तो आप इसको क्या लिख सकते है, e plus 3.5, तो जो भी width of rotary है, उसमें जो entry width होती है, even, ये depend करती है approach width पर, clear है, तो approach width जो है, किस हिसाब से है, उसके according जो है, आप entry width को decide करते हैं, तो आपको पता है कि rotary की, suppose ये legs है, ये rotary है, तो जो approach width होती है, जब आप यहाँ पे splitter island provide करते हैं, तो आपने देखा है कि ये approach width होती है, और generally ये क्या होती है, half of carriage way, यानि जो carriage way width है, उसकी क्या रहती है, half रहती है, clear है, तो अगर approach width की value seven meter है, तो entry width आप six point five meter provide करते हैं, अगर ten point five meter approach width है, तो आप यहाँ पे generally seven meter provide करते हैं, और ये अगर fourteen meter है, तो इसकी value आप approximately 8 meter provide करते हैं, clear है, तो generally e1 equal to e2 मान लेते हैं, तो width of rotary आपकी क्या जाती है, e plus 3.5, तो जो भी e1 की value है, वही आप ले लेते हैं, उसमें 3.5 और add कर देते हैं, तो यह आपकी हो जाती है, width of rotary या width of weaving section, अब next term आता है, weaving length, जिसको आप L से denote करते हैं, तो weaving length होता क्या है, कि आपने देखा यह rotary है कोई भी, तो इसमें जो splitter island provide करते हैं, clear है, तो adjacent splitter island की बीच की जो length होती है, निकि past वाले splitter island की बीच की length होती है, वह आपकी क्या कहलाती है, weaving length, clear है, तो यह जो है, इसलिए determine करते हैं, कि आपको पता चल सके, कितना smoothly traffic एक दूसरे के साथ merge कर रहा है हो, कितना smoothly diverge हो रहा है, अगर यह length ज़्यादा provide कर दी, तो क्या होगा, कि जो भी vehicle move कर रहा है, उसको ज़्यादा space मिल गया, straight line में, तो वो क्या करेगा, अपनी speed को बढ़ा तो इसलिए इसकी length जो है, ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, तो very large weaving length is also dangerous, और it may encourage over speeding, यह over speeding को encourage कर सकता है, तो generally जो length होती है, weaving length, वो should not be less than 4 times of width of rotary, यानि कि 4 times of width of rotary से should not be less than, यह कम नहीं होनी चाहिए, clear है, इससे थोड़ी सी ज़्यादा ही होनी चाहिए, तो अगर आप बात करते हैं, w की, तो width of rotary आप निकाल चुके हैं अभी इस formula से, e1 plus e2, यानि entry width plus exit width by 2, plus 3.5, clear है, तो generally यह value same ही ले ले लेते हैं, तो क्या लेते हैं, e plus 3.5, तो इसका अगर आप 4 times कर दें, तो कम से कम weaving length इतनी तो होनी चाहिए, clear है, अब आता है next term, capacity of rotary, यानि capacity कैसे find करेंगे, इसको c से denote करते हैं, तो इसका एक formula होता है, कि 280 into w, जो की हो गई width of rotary, 1 plus eyw, जहाँ e क्या था आपका, e1 plus e2 by 2, clear है, into 1 minus p by 3 upon 1 plus w by l, तो ये formula आपको ध्यान रखना है, जिससे आप capacity of rotary, जो है, वो easily find कर सकते हैं, तो आपको पता है, w क्या है, width of rotary, और length l क्या है, आपको पता है, weaving length है ये, width of rotary, l क्या है, weaving length, clear है, जहाँ e क्या है, e1 plus e2 by 2, e1 entry width हो गई, e2 exit width हो गई, और p क्या है, ये है आपका proportioning ratio, proportioning ratio, इसकी जो value आती है, वो unit होती है, vehicle पर, vehicle पर arc, clear है, तो proportioning ratio का formula होता है, b plus c divided by a plus b plus c plus d, ये होता है, proportioning ratio, इसकी value जो है, आप find करते हैं, तो आपको पहले ये पता होना चाहिए, कि b क्या है, c क्या है, तो b plus c की जो value क्यालाती है, ये क्यालाता है, weaving traffic, जो move कर रहा है, weave कर रहा है, clear है, तो ये weaving traffic हो गया, और ये सारी values को मिलाके बोलते हैं, ये कहलाता है, total traffic, यानि जो proportioning ratio होता है, वो weaving traffic और total traffic का ratio कहलाता है, जहां देख लीजिए, कि a क्या है, both entry and exit are fixed, तो जब entry और exit fix कर दी आपने, तो उस condition में जो overall values आएंगी, वो आपकी क्या कहलाती है, a, entry fix कर दी, यानि कि entry fix है, exit fix नहीं है, second case में जब exit fix कर दी, और d क्या है, passes from entry and exit, मतलब जो traffic volume आपको मिल रहा है, एक condition में, entry और exit जब आपने fix कर दी, suppose आपने क्या किया, कि ये एक बार एक rotary ले ली, जो four legs की rotary है, suppose, ये four legs वाली rotary ले ली, तो ये one माल लिया, ये two माल लिया, ये third leg हो गई और ये false leg हो गई, तो आपने माल लिया, one तो आपकी entry leg है, और two जो है, वो आपकी exit leg है, clear है, तो one entry है, two exit है, तो जो volume मिलेगा, ये क्या है, वो volume है, जब बोथ entry और exit fix कर दी, हमेशा rotary clockwise direction में ही move करती है, तो finally क्या होगा, traffic जो है, one से जाके two पे चला जाएगा, entry, यानि कि जो volume, traffic volume होगा, वो क्या लिख देंगे, v12, यानि one से निकला और two में चला गया, b क्या है, entry fix कर रखी आपने, अब entry fix कर दी है, exit fix नहीं है, तो finally क्या होगा, one जो है, one move करेगा, कहां जाएगा clockwise direction में, three तक, और जो one का traffic है, वो कहां चला जा सकता है, four तक, तो finally v की value क्या हो जाएगी, जो volume है, traffic volume, v13 plus v14, यानि कि exit आपने fix नहीं करी है, तो ये values तो आप लेंगे ही नहीं, तो finally आप क्या लेंगे, कि v13 and v14, ठीक है, c देख लीजिए, अब exit fix है, यानि कि exit ये fix कर रखा है, तो finally क्या होगा, कि four वाला जो, four लेक का traffic है, वो जाएगा, कहां जाएगा, two तक ही जाएगा, क्योंकि exit fix है, या three वाला भी कहां जाएगा, two तक जाएगा, क्योंकि ये हमेशा clockwise ही rotary move करेगी, तो finally इसकी value क्या हो जाएगी, four से निकला, two तक गया, plus v में three से जो निकला, वो भी कहां तक गया, two तक, clear है, अब d में क्या है, passes from entry and exit, entry न entry fix है न exit fix है, लेकिन इन दोनों से पास होके जा रहे है, तो finally क्या होगा, जो four से निकलेगा traffic, अब वो one two से पास होते हुए, entry और exit से पास होते हुए, किस में चला जाएगा, three में, तो finally ये value कितनी आ जाएगी, v four three, तो इस type से ये values आप calculate कर लेते हैं, और proportioning ratio की value निकाल लेते हैं, v plus c divided by a plus b plus c plus d, और ये value जब आप उसमें रख देंगे, तो traffic capacity की value आपको मिल जाएगी, clear है, एक question देख लीजिए, question क्या कहा रहा है, कि approach roads ते रखी है, north, east, south and west, clear है, जिसमें left turning, straight और right turning traffic जो है आपको given है, तो suppose आपने rotary बना ली, तो आपने जो rotary बनाई, तो ये क्या हो गई, suppose four legs वाली हो गई, क्योंकि 4 directions given है आपको question में, तो suppose ये हो गई आपकी rotary, तो आपको पता है, ये north direction हो गई, ये south direction हो गई, ये east हो गई, और ये west हो गई, ठीक है, त कि यहां से traffic ये approach हो गई, तो finally आपको पता है, कि left turning traffic, यानि north से left कहां move करेगा, ये direction हो गई, तो left turning traffic कितना है, 415, clear है, straight turning traffic कितना है, 650, और यहां से right turning traffic, जो right direction में जाएगा, वो कितना है, 300, clear है, सेम अगर east direction का देखें, तो east में जो left move कर रहा है, यानि east direction का traffic है, straight और right direction, यानि कि, जो left turning traffic है east का, तो east का तो left turning ये हो गया, यानि कि, ये value कितनी है, 300, और straight जो है traffic कितना है, 550, और right turning traffic कितना है, 250, clear है, वही अगर आप South की बात करें इस direction में तो ये Left हो गया, ये Straight हो गया और ये Right हो गया तो South में Left क्या है? 350 Straight की value कितनी है? 400 और Right Turning की कितनी है? 225 Same, West direction में ये Left हो गया, ये Right हो गया और ये Straight हो गया तो West में Left Turning traffic है आपका 400 Straight Turning traffic है 500 और Right Turning traffic है 300 Width of carriage way given है तो approach width निकाल सकते हैं, इसकी half करके 7.5 meter capacity आपको find करनी है rotary की, तो सबसे पहले तो आप क्या करेंगे, आपको proportioning ratio देखना पड़ेगा P की value, अब यहाँ पे यह नहीं बताए कि entry क्या है और exit क्या है, कुछ भी fix नहीं है, तो आप इस type से ले सकते हैं, suppose आपने मानली है north और east द मानली है, next case क्या लेज सकते हैं, south entry मानली है, west entry मानली है और north exit मानली है, clear है, तो यह directions जो हैं, आप कुछ ले सकते हैं, तो अगर आप north east की बात करें, यह entry और यह exit, तो इसमें a की value कितनी होगी, आप यहाँ पे a की value, b की value, c की value और d की value निकाल सकते हैं, तो a की value क्या होग है, तो north से east में जाने वाला traffic कौन सा है, 415, तो यहाँ पे a की value कितनी होगी, 415, clear है, वही east और south की बात करें, चलिए b की पहले सारी values इसी की लिख लेते हैं, north east entry और exit हो गया, b क्या मतलब होता है कि entry fix कर रखी है, और exit fix नहीं है, तो पहले यह कहां जाएगा, north से clockwise, यह नि north से south और north से west, clear है, तो north से south जाने वाला traffic कौन सा है, यानि जो straight आ रहा होगा, 650, तो आपको पता है कि north से, जो south जाने वाला traffic है, वो खाया है, 650, plus north से, जो west जाने वाला traffic, आप देख रहे हैं, यह सीधे यहाँ जा रहा है, यानि 300, clear है, तो यह हो गई आपकी b की value, और यहा exit जो है, North East में exit E है, East है, तो ये fix कर दिया आपने, तो आपने देखा कि या तो West से East जाएगा traffic, वरना South से East जाएगा, तो West से East जाने वाला traffic कौन सा है, ये 500, तो ये 500 आपने नोट कर दिया, प्लस, South से East जाने वाला traffic, क्योंकि ये entry तो आपने consider ही नहीं करनी है, अब exit fix है, तो finally एक तो South से East जाएगा, दूसरा West से East, तो South से East जाने वाला traffic, डिरेकली आप यहां से देख सकते हैं, South से East कितना जा रहा है, 225, clear है, similarly अब D निकालने कि entry और exit से बस pass हो रहा हो traffic, और entry और exit को कोई भी fix नहीं किया है, तो आपको पता है कि जब West से निकला हुआ traffic, South में जाएगा, तो इस से पास होते हुए जाएगा, यानि West से South में जाने वाला traffic कितना है, 300, डिरेकली आप देख रहे हैं, यहां से यहां तक जाने वाला traffic 300, clear है, तो इस type से जो है, आपको नॉल ती ratio की value निकाल सकते है, proportioning ratio का formula क्या होता है, V plus C divided by A plus B plus C plus D, तो इसके लिए proportioning ratio की value कितनी आ जाएगी, 0.70, same East South condition देख लीजे, अब East entry हो गई, South exit, तो A की value क्या हो गई, entry और exit दोनों ही fix है, यानि East से South में जाने वाला traffic, तो East से South में जाने वाला traffic कौन सा है, यह Left direction वाला 300, य यानि A की value क्या हो गई, 300 हो गई आपकी, फिर आपको B की value चाहिए, यानि entry fix कर दी, अब entry क्या हो गई, East, clear है, तो entry fix कर रखी है, तो East वाला traffic clockwise move करेगा, West तक जाएगा, और East वाला traffic North तक जाएगा, यानि East से West जाने वाला traffic कौन सा है, यह Straight वाला 550, ठीक है, plus East से South North जाने वाला traffic, East से North जाने वाला traffic कौन सा है, 250, तो यह हो गई, B की value, C मतलब exit fix कर दी, अब South जो exit है, तो यह fix हो गया है, तो अब East का तो कोई मतलब नहीं रहा, entry का कोई मतलब नहीं है, इन दोनों का देखते हैं, तो North से South, यानि exit North वाला traffic है, वो सीधे exit यहाँ South से ह करेगा, और West वाला traffic भी exit कहां से करेगा, South से, तो North से South तक जाने वाला traffic कितना है, 650, ठीक है, और West से South आने वाला traffic कितना है, 300, तो इस टाइप से East और South की values मिल गई, यानि की East entry हो गई, South exit हो गई, तो इसके लिए values आपकी क्या आ गई, 650, 650 plus 300, अब बात करते हैं, D की, क्यानि entry और exit जो है, कोई भी fix नहीं है, बस इससे pass हो रहा है traffic, तो North से आने वाला traffic इससे pass होते हुए, जहां तक आएगा, West तक, तो North से West आने वाला traffic कितना है, तो आप देख रहे हैं, North से West आने वाला traffic कितना है, 300, clear है, तो यह overall East South direction की values आपको मिल गई, इसको जब जाएगी आपको, वो आपकी आजाएगी, 0.744, clear है, similarly आप South की values देख सकते हैं, South West अगर आपने fix कर लिया, A की value 350 आजाएगी, B की South और West, यानि directly South और South entry हो गई, West exit, तो यहां से निकला हो, यहां पर चला गया, तो यहां ते जाने वाला traffic कौन से है, 350, B की value अब एंटरी फ जाएगा, तो आपको पता है, South से North जाने वाला traffic 400 हो, South से East जाने वाला traffic 225 हो, 400, plus 225, similarly C देख लिजा, अब exit fix कर दी, यानि exit West हो, East से आने वाला traffic West जाएगा, और North से आने वाला traffic भी West में ही जाएगा, तो East से West तक जाने वाला traffic कितना है, 550, और North से वैस्ट जाने वाला traffic कित कि ये दोनों fix हैं बस इस से pass हो रहा है यहीं इस से आने वाला traffic जो pass होते हुए कहा तक जाएगा डॉल तक तो इस से north में जाने वाला traffic कितना है 250 तो इसके लिए proportioning ratio की value आप निकाल लेंगे 0.71 similarly अब आप west और north के लिए देख लिए ये entry है और ये exit है यहां से निकला traffic और सीधे यहां चला गया तो west से north जाने वाला traffic कौन सा है 400 तो एक ही value 400 हो गई अब entry fix कर दी exit मतलब नहीं है तो entry fix है यहीं से traffic आएगा सारा तो यहां से आया clock पास होते हुए east में गया और यहां से आय जाने वाला traffic 300 है यहां यनि 500 प्लस थ्री हâuड़ ready अब c की value मतलब exit आपने fix कर दिया तो जब exit fix कर दिया तो कहीं से भी traffic आएगा वह सीधे north में ही नीकलेगा तो south से traffic monv करते हुए north में आएगा east से traffic move करते हुए north में आएगा तो south से north में जाने वाला traffic कौन सा है 400 और east से north में जाने वाला traffic कितना है 250 clear है तो इस type से c की value आपने calculate कर ली अब आप d देखिए ये दोनों fix नहीं है बस इसे पास हो रहा है traffic तो ये traffic कैसे पास होगा south से घूमता हुआ जाएगा फिर finally east में चला जाएगा जनी south से east में जाने वाला traffic आपका कितना है 225 तो इसकी value कितनी आ गई 0.698 तो आपने देखा कि चार proportioning ratio की value आपको मिल गई तो जो सबसे ज़्यादा value होगी वह आप final value माल लेंगे 0.744 ये आपकी P की value आ गई clear है अब और values आपको calculate करनी है तो आपने देख लीजिए कि आपको दूसरी values जो calculate करनी है तो carriage way यानि कि approach width कितनी हो गई approach width की value कितनी हो गई जब 15 meter है नि approach width 7.5 meter हो गई तो उसके लिए e1 की value कितनी हो गई 6.5 meter ठीक है तो आप यहाँ से w की value निकाल सकते है e plus 3.5 से तो e की value क्या होती e1 plus e2 by 2 यानि e ले लेते है तो 6.5 plus 3.5 तो finally जब आप इसको add करेंगे कितना आ जाएगा 10 meter आपकी width of rotary आ गई अब length निकालनी है तो should not be less than 4 times of w तो इसकी at least 4 times of w तो ले ही सकते है इससे कम नहीं होनी चाहिए तो 4 into 10 कितनी हो गई 40 meter clear है सारी values आ गई directly capacity निकाल दीजे formula क्या होता है 280 w 1 minus 1 plus eyw 1 minus py3 upon 1 plus wyl तो यहाँ पर जब आप values put करेंगे तो finally कितनी आ जाएगी 280 into 10 into 1 plus e की value कितनी है 6.5 divided by 10 1 minus p की value आप निकाल चुके है 0.7 double 4 divided by 3 divided by 1 plus width of rotary आपको पता है 10 meter divided by length of rotary कितनी है 40 तो इसको जब आप solve करेंगे तो final आपको capacity मिल जाएगी 2779.392 वेहिकल पर आर तो generally जो questions आते हैं objective वेगराम हों वो कभी-कभी proportioning ratio जो है वो पूस सकते हैं ठीक है तो उसका formula जो है आपको पता होना चाहिए b plus c upon a plus b plus c plus d तो यह हो गया rotary का concept कि rotary की capacity कैसे find कर रहे हैं कैसे width of rotary find कर रहे हों कैसे आप length of rotary की value निकाल रहे हैं clear है अब आता है design of parking तो parking कुछ different types की होती है जिससे parallel parking हो गई तो parallel parking कुछ इस type की होगी कि suppose एक vehicle जो है along the length खड़ा है फिर उसको कुछ space देके दूसरा vehicle along the length खड़ा है फिर तीसरा space है यह parallel ही जो है सारी placed है तो जब parallely placed है तो इनके बीच की जहाँ end जो है suppose consider कर लिया number of spaces per vehicle यानि की per vehicle number of space कितना है clear है इतना space छोड़ा फिर यह spaces है तो कैसे calculate करेंगे तो इसकी जो length होती है vehicle की suppose वो consider कर ली 6.6 meter तो maximum इतनी length consider कर ली तो जो number of spaces आते है parallel parking के लिए वो आ जाता है कि length of road यानि suppose total length कितनी है road की यह हो गई length of road clear है तो यह मानली L divided by अगर आप एक vehicle से divide कर दे length से तो आपको number of spaces मिल जाएंगे तो L divided by 6.6 यह parallel parking के लिए होती है यह आपको values याद रखनी पड़ेगी question में आ जाता है अगर 30 degree angle parking है तो 30 degree में कुछ इस टाइब से place होगी वेहिकिल यह place हो गया यह angle 30 degree है फिर दूसरा वेहिकिल जो है कुछ इस टाइब से place होगा तो यह जो है यह भी 30 degree पे है तो इनके बीच की जो spacing रहती है वो आप calculate करते हैं n equal to L minus 0.85 divided by 5.1 इस formula की help से जो है आप 30 degree angle अगर parking है तो आप निकालेंगे अगर 45 degree parking है यही angle कितना हो गया 45 degree तो generally जो आप calculate करेंगे n equal to L minus 2 divided by 5.1 तो इस formula की help से आप 45 degree parking के लिए calculate करेंगे अगर parking 60 degree है तो आप calculate करते है n equal to number of spaces जो है L minus 2 divided by 2.9 इस formula की help से आप 60 degree parking अगर 90 degree parking है 90 मतलब इस type से vehicle place है ठीक है 90 degree पे placed है तो जो number of spaces होते है that is L upon 2.5 ठीक है तो अगर 2.5 से divide कर देंगे तो यह 90 degree parking आपको मिल जाएगी तो यह कुछ number of spaces है अलग-अलग angle पे अगर parking जो है प्लेस कर रहे है पार्क कर रहे है आप vehicle को तो आपको number of spaces कितना रखना पड़ेगा Thank you friends Thank you Thank you Thank you Thank you झाल झाल